हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। फ्रेंड्स, अभी तक जो गणित में कुछ नहीं पढ़े हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, इसमें उन्हीं सभी प्रश्नों को लिया गया है जो आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल पूछा ही जाएगा। फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को पता है कि 16 फरवरी से आप सभी का बोर्ड का एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, इसमें आप क्या करेंगे कि आपको पता होगा कि आपका 20 नंबर का बहुविकल्पीय प्रश्न आएगा। इसमें हम 20 नंबर का बहुविकल्पीय जो प्रश्न आएगा, इसमें आज हम बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जिससे आप अपने बोर्ड के एग्जाम में 20 नंबर पक्का कर सकें, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे देखते हैं। तो आपके सामने यह पहला प्रश्न है कि किसी पूर्णांक n के लिए प्रत्येक धनात्मक सम पूर्णांक का रूप होगा। तो फ्रेंड, जो सम संख्या होता है, जैसे यहाँ पे देखिए आपका पूर्णांक एक दो तीन चार इस तरह ले लेते हैं। यदि इसमें दो का गुणा करेंगे, दो एक दो, दो दूना के चार, ये किसका गुणांक है, दो का। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या करेंगे, देखें दो का गुणांक कौन सा है, तो आपका सी वाला ऑप्शन सही है। चलिए फ्रेंड्स, अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है कि किसी पूर्णांक p के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जो धनात्मक विषम पूर्णांक होता है, यहाँ p का मान हम मान लेते हैं जैसे एक दो तीन। इसमें क्या करेंगे, पहले दो का गुणा कर लेंगे। देखिए दो का गुणा करके देखिए, देखिए दो एक दो, दो दूना के चार और दो तीन छः, ये जो दो चार छः आ रहा है तो ये क्या होगा, आपका सम संख्या होगा। लेकिन इसमें सब में हम एक जोड़ देते हैं। देखिए एक जोड़ेंगे, एक जोड़ लीजिए, एक जोड़ लीजिए, तो दो एक दो, दो एक तीन हो जाएगा, पाँच होगा और यहाँ पे सात होगा। तो ये विषम, यानी कि आपका क्या बना है, टू पी प्लस वन, यानी इस रूप का जो आपका ऑप्शन मिलेगा वही ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। तो इसमें से जब देखेंगे तो टू पी प्लस वन है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है, संख्या जीरो दशमलव एक दो जीरो एक दो जीरो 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 एक दो जीरो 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 एक दो जीरो जीरो, इसे डॉट डॉट करके दशमलव प्रसार होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसका दशमलव जो प्रसार होगा ये आपका अशांत होगा। अब देखिए अशांत क्यों होगा, तो यहाँ पे देखिए अशांत का मतलब होता है कि जब एक बार संख्या उसका दोबारा रिपीट ना करे। जैसे यहाँ पे देखिए जीरो दशमलव बारह एक सौ बीस लिखा है, फिर यहाँ पे बारह हज़ार लिखा है, फिर बारह हज़ार, फिर एक लाख बीस हज़ार ऐसे लिखा है, यानी कि कोई संख्या इसमें बार बार रिपीट नहीं कर रहा है, इसलिए क्या हो जाएगा आपका अशांत दशमलव होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है चौथा नंबर, समीकरण यक्स माइनस दो वाई बराबर दो का कौन सा एक हल हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इसमें जब इसका कौन सा एक हल हो सकता है, तो देखिए ऑप्शन दिया, इस तरह ऑप्शन देगा। अब इसमें से क्या करेंगे कि इसको हल करके, यानी हल करेंगे कि मतलब ये हुआ कि यहाँ से यक्स और वाई का मान इसमें रख के देखेंगे। इसमें हल करने के बाद यदि दो के बराबर जो आएगा मान वही आपका इसका हल होगा। तो चलिए यहाँ पे रख के देखते हैं। देखिए क्या लिखा है कि यक्स माइनस दो वाई और बराबर दो। यहाँ से पहला वाला ऑप्शन आप रख के देख लीजिए। देखिए यक्स का मान छः है तो यहाँ पे यक्स की जगह छः माइनस दो गुणे वाई का मान कितना है, दो है तो दो रख लीजिए, अब बराबर दो कर लीजिए। अब इसको हल कीजिए, देखिए छः माइनस दो का दो में करेंगे चार और बराबर दो लाना है आपको, छः में चार गए दो बराबर दो, ये दोनों क्या हो गया, दोनों मान बराबर हो गए। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही होगा, ए होगा। और फ्रेंड्स क्या करेंगे कि इसमें से आप पारी पर ऑप्शन रख के यहाँ पे देख लेंगे, यदि आपका पहला वाला ऑप्शन मिल जाएगा तब तो सही है, इस तरह रखेंगे तो यही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि यदि one upon x square plus पाँच इक्वल टू एक बटा के नौ है तो यक्स का मान ज्ञात करना है, यानी कि इसको हल करना है। अब देखिए इसको हल करके कैसे आप ज्ञात करेंगे, यहाँ पे पूरा डिटेल में बताएंगे फ्रेंड्स, जिससे आप एक बार यदि वीडियो को देख लेते हैं ना तो आप क्या करेंगे कि आपको किसी प्रकार का बहुविकल्पी प्रश्न लगाने में कन्फ्यूजन नहीं रह जाएगा, ठीक है। देखिए इसको अब हल करते हैं। अब हल करेंगे, देखिए नौ का एक में गुणा करेंगे तो नौ हो जाएगा, यानी तिर्यक गुणा करते हैं, इसका इसमें और इसका इसमें, इसका गुणा करेंगे क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर प्लस पाँच हो जाएगा। अंक हमें सब एक तरफ, तो नौ माइनस पाँच यक्स स्क्वायर घटाएंगे तो कितना हो जाएगा चार यक्स स्क्वायर। देखिए यहाँ पर हटाने के लिए दोनों पक्षों का रूट ले लीजिए, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा दो यक्स। अब जो वर्गमूल आता है हमेशा प्लस माइनस में आता है, तो यक्स का मान क्या होगा प्लस माइनस दो। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी वाला आपका सही हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि समीकरण तीन यक्स स्क्वायर माइनस दो यक्स प्लस एक बटा के तीन इक्वल टू जीरो का विविक्तीकरण होगा। अब इसका विविक्तीकरण आपको बताना है, तो कैसे विविक्तीकरण बताएंगे, तो देखिए पहले इस सवाल को यहाँ पर लिखते हैं। और विविक्तीकरण पर फार्मूला होता है डी इक्वल टू, देखिए D equal to B square minus four A C होता है। विविक्तीकरण ज्ञात करने, देखिए बी का मान कितना है माइनस दो है, तो माइनस दो का स्क्वायर कर लीजिए, माइनस फोर, ए का मान कितना है तीन है, यहाँ सी का मान कितना एक बटा के तीन है। अब इसी को हल कीजिए, देखिए दो को करेंगे तो चार हो जाएगा, और किसी माइनस का या प्लस का स्क्वायर हमेशा प्लस में ही आता है, पता होगा। देखिए तीन से तीन कट जाएगा, चार के चार और चार में चार गया जीरो, तो इसका विविक्तीकरण कितना आया फ्रेंड्स जीरो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी। चलिए यहाँ पे सवाल देखते हैं फ्रेंड्स कि दो त्रिभुजों के क्षेत्रफल चार संबंध नौ के अनुपात में है, तो त्रिभुजों की भुजाओं में अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे त्रिभुजों के क्षेत्रफल, क्षेत्रफल है तो यहाँ पे मान लेते हैं ए वन, ठीक है, अपन ए टू, यहाँ भुजा को क्या मान लेते हैं हम स्मॉल ए मान लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे स्मॉल ए टू। देखिए यहाँ पे जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो उसमें क्षेत्रफलों का अनुपात जो होता है भुजाओं के स्क्वायर के बराबर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्षेत्रफलों का अनुपात कितना दिया है चार बटा के नौ दिया है, तो चार बटा के नौ लेंगे। यहाँ पे क्या है ए वन बटा के ए टू का स्क्वायर है। अभी बताएं कि स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का रूट लेंगे, ठीक है। अब जब दोनों पक्षों का रूट लेंगे तो यहाँ पे A one upon A two कितना आ जाएगा, चार का वर्गमूल दो और नौ का वर्गमूल तीन। तो अनुपात में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, दो अनुपात तीन। तो दो अनुपात तीन लिखेंगे तो इसमें ऑप्शन देखिए कौन सा सही है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है। तो भुजाओं का अनुपात कितना हो जाएगा, दो संबंध है तीन हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, बिंदु तीन कामा जीरो तथा जीरो कामा वाई के बीच की दूरी पाँच है तो वाई का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पहले लिखा होता है हमेशा यक्स का मान होता है, जो बाद में लिखा हो जाता है वाई का। यहाँ पे यक्स लिखा होगा, वहाँ पे वाई, इसको क्रम से मानते हैं, x one y one, x two y two. देखिए दो बिंदुओं के बीच की दूरी जो होता है, देखिए यहाँ पे जो होता है दो बिंदुओं, दो बिंदुओं के बीच की दूरी का फार्मूला जो होता है दूरी, देखिए यहाँ पे फार्मूला आपका होगा करड़ी में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे बस मान रखते हैं, दो बिंदु के बीच की दूरी कितना दिया, पाँच दिया, तो यहाँ पाँच ले लेंगे। यहाँ पे करड़ी बनाएंगे, यक्स वन का मान कितना दिया, देखिए तीन दिया है, और माइनस यक्स टू का मान कितना दिया, जीरो, तो यहाँ पे जीरो का स्क्वायर कर लेंगे, प्लस वाई वन का मान कितना है, जीरो है तो जीरो रखेंगे, और वाई टू का मान कितना है, वाई है तो वाई रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए पाँच है ना, यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, तीन में जीरो घटाएंगे तीन होगा, तीन का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा नौ, यहाँ जीरो में से वाई घटाएंगे तो क्या हो जाएगा वाई, और माइनस वाई का स्क्वायर कितना होगा, प्लस वाई स्क्वायर होता है। अभी बताए हैं कि माइनस या प्लस उसका स्क्वायर हमेशा किस में आता है, प्लस में आता है। अब देखिए यहाँ से वर्गमूल करड़ी हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग लेंगे। दोनों पक्षों को जब वर्ग लेंगे तो देखिए पाँच का स्क्वायर कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा नौ और प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे पच्चीस होगा और नौ को पक्षांतर करेंगे तो माइनस नौ हो जाएगा, यहाँ पे वाई स्क्वायर हो जाएगा। पच्चीस में से नौ घटा दीजिए कितना हो जाएगा आपका, पच्चीस में से नौ घटाएंगे सोलह हो जाएगा, वाई स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए फिर दोनों पक्षों का रूट लेना पड़ेगा, तो रूट लेंगे। सोलह का वर्गमूल कितना होता है, प्लस माइनस चार होता है, यहाँ पे वाई हो जाएगा। तो दूरी हमेशा प्लस में होता है या दूरी हमेशा प्लस में होता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे वाई का मान क्या हो सकता है, प्लस चार या माइनस चार। तो यहाँ ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन में सिर्फ चार दिया है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ए होगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला सवाल है, देखिए अगला सवाल क्या है कि एक घड़ी की मिनट की सुई आठ सेंटीमीटर लंबी है, पाँच मिनट में मिनट की सुई द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा। अब देखिए इस सवाल को कैसे आप लगाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स क्या है कि यहाँ पे पाँच मिनट में, तो पहले एक मिनट में कितने अंश का कोण बनता है उसको ज्ञात कर लेते हैं। देखिए एक मिनट में एक मिनट में कोण बनेगा। देखिए कोण कितना बनेगा, देखिए अब एक मिनट में कितना कोण बनेगा, तो आप देखिए जब एक, एक मिनट का मतलब होता है जैसे एक घड़ी होता है तो इसमें एक चक्कर लगा लेगा, और एक चक्कर जब कोई हम लगाते हैं तो कितने अंश का कोण बनाता है, तीन सौ साठ अंश का। और एक मिनट में पूछ रहा है तो देखिए एक मिनट में कितने अंश का कोण बनेगा, तो जब ये चक्कर लगाएगा तो कितना बनेगा, साठ में साठ, और यहाँ से जीरो से जीरो छः छड़ा के छत्तीस हो जाएगा। अच्छा देखिए पाँच मिनट में तब कितने अंश का कोण बनाएगा वो, पाँच मिनट में कोण बनाएगा। अब पाँच मिनट में कितने अंश का, देखिए छः गुणे कितना जो है पाँच, पाँच छः का तीस, यानी तीस अंश का। थीटा का मान कितना आया, तीस अंश का कोण बनाएगा, यानी पाँच मिनट में तीस अंश का। अब यहाँ क्षेत्रफल पूछ रहा है तो देखिए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है, देखिए थीटा बटा के तीन सौ साठ और पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। देखिए थीटा की जगह पे तीस रखेंगे, यहाँ पे तीन सौ साठ रख लीजिए और गुणे पाई आर स्क्वायर, देखिए जीरो से जीरो, तीन एक तीन, बारह बारह में कट जाएगा। तो कुल मिला के आपका कितना आएगा, देखिए यहाँ पे देख सकते हैं, तो आपका आएगा पाई आर स्क्वायर बटा के बारह, और ये ऑप्शन जहाँ मिलेगा पाई स्क्वायर, पाई आर स्क्वायर बटा के बारह, वही ऑप्शन सही होगा। देखिए यहाँ पे देखेंगे तो यही आपको क्या मिल रहा है, ऑप्शन सही है, पाई आर स्क्वायर बटा के बारह। चलिए यहाँ पे अगले सवाल को देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी सवाल कराएंगे आपको सभी को व्याख्या सहित हल करा रहे हैं, इसीलिए यहाँ पे समय लग रहा है। लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप कम से कम समय में इस सभी सवालों को लगा लेंगे। देखिए आपका अगला सवाल है कि रेखा यक्स माइनस वाई बराबर आठ किस बिंदु पर वाई अक्ष को प्रतिच्छेद करती है। देखिए यहाँ जब वाई अक्ष को प्रतिच्छेद करने की बात करता है तो उस समय जब वाई अक्ष को कोई रेखा प्रतिच्छेद करती है तो उस समय आपको यक्स का मान कितना लेना पड़ेगा, जीरो। देखिए जब जीरो लेंगे तो ये समी रेखा दिया है यक्स माइनस वाई बराबर कितना दिया आठ, तो यहाँ यक्स का मान कितना रखेंगे जीरो और आठ, तो यहाँ माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा आठ, तो वाई बराबर क्या जब इधर माइनस तो माइनस को इधर भेज दीजिए माइनस आठ आ जाएगा। यानी निर्देशांक क्या हो जाएगा आपका, निर्देशांक होगा पहले यक्स लिखते हैं फिर उसके बाद वाई लिखते हैं। यक्स का मान जीरो होगा तो वाई का मान कितना लेंगे माइनस आठ। अब इसमें ऑप्शन में देखिए कौन सा सही है, तो आपका ऑप्शन बी सही, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दिया है आपका कि साइन थीटा बराबर कड़ी में तीन बटा के दो हो तो cosec theta plus cot theta का मान होगा, यानी कितना होगा पूछ रहा है, ये ऑप्शन दिया आपके सामने। यहाँ पे साइन थीटा का मान कितना है, करड़ी में तीन बटा के दो, यहाँ पे लिखेंगे साइन थीटा और किसका मान कर साइन के रूप में किसका मान कड़ी तीन बटा के दो होता है, तो आपको पता है, पता है कि साइन साठ अंश का मान कितना होता है, कड़ी में तीन बटा के दो। देखिए ये साइन से साइन हट जाएगा तो थीटा का मान कितना हो जाएगा साठ अंश। अब ये थीटा का मान पता चल गया तो हमको पूछ रहा है cosec theta plus cot theta का मान, यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे क्या करेंगे कि इसको रखेंगे कोसेक थीटा क्या रखेंगे यहाँ पे, cosec theta plus cot theta. देखिए कोसेक थीटा का मान कितना आया है साठ अंश, और काट थीटा का मान कितना रखेंगे, काट थीटा का मान जगह पे साठ अंश रखेंगे। अब इसी को हल करके देखेंगे कितना आ रहा है। देखिए कोसेक साठ अंश का मान कितना होता है, तो कोसेक साठ अंश का मान जो होता है दो बटा के कड़ी में तीन हो जाता है। और काट साठ अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो काट और साठ अंश का मान जो होता है एक बटा कड़ी तीन होता है। यहाँ पे देखिए जब आधार बराबर तो दो और यह कितना हो जाएगा तीन बटा कड़ी में तीन, लेकिन ऑप्शन में खोजेंगे तो ऑप्शन में ये तो मिलेगा नहीं कहीं पे। जब ये नहीं मिल रहा है तो क्या करेंगे, इसका परिमेयकरण कर देंगे। परिमेयकरण करने का मतलब होता है कि अंश में कड़ी तीन से गुणा करेंगे और हर में भी कड़ी तीन से गुणा कर लेंगे। चलिए गुणा करेंगे, देखिए तीन कड़ी में तीन होगा और कड़ी तीन कड़ी तीन का करेंगे तीन हो जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा तो कितना हो जाएगा कड़ी में तीन। अब यहाँ पे कड़ी में तीन देखेंगे ऑप्शन कहाँ पे है, तो ये है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कड़ी में तीन। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है यहाँ पे कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल जिसके शीर्ष zero comma zero, zero comma चार और चार कामा जीरो है, तो इसका क्षेत्रफल बताना है। ये आपके सामने ऑप्शन है। अब इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, तो देखिए अब इस सवाल को लगाने के लिए देखिए यहाँ पे जो होता है क्रम से बता देते हैं कि देखिए ये यक्स वन का मान ये वाई वन हो जाता है, ये यक्स टू, ये वाई टू, ये यक्स थ्री, ये वाई थ्री। अब चलिए रखते हैं, इसको हल करते हैं। देखिए क्षेत्रफल का फार्मूला आपका होता है कि एक बटा के दो कोष्ट में यक्स वन यहाँ पे हो जाएगा Y two minus Y three plus x two, यहाँ पे हो जाएगा Y three minus Y one, फिर प्लस यक्स थ्री, यहाँ पे हो जाएगा Y one minus Y two. ठीक है, अब यहाँ पे मान रख के हल करते हैं। देखिए एक बटा के दो यक्स वन का मान कितना है आपका जीरो, यहाँ वाई टू का मान कितना है देखिए चार है, माइनस वाई थ्री का मान कितना है जीरो, यक्स टू का मान कितना है जीरो, वाई थ्री का मान कितना है जीरो माइनस वाई वन का मान जीरो प्लस यक्स थ्री का मान कितना है चार, वाई वन का मान कितना है फ्रेंड्स जीरो माइनस वाई टू का मान कितना है चार। अब इसी को हल कीजिए। देखिए फ्रेंड्स हल करने का देखिए एक बटा के दो, अब यहाँ पे जीरो का चाहे किसी चीज़ में हम गुणा करते हैं तो इसका मान जीरो हो जाएगा, जीरो का किसी में करेंगे जीरो हो जाएगा, प्लस चार के चार में करेंगे तो कितना चार चौको सोलह, प्लस माइनस का गुणा करेंगे माइनस हो जाएगा। यहाँ पे हो जाएगा कि एक बटा के दो गुणे माइनस सोलह, दो एक दो, दो आठ है सोलह। देखिए आया है माइनस आठ, लेकिन आपको पता होगा कभी भी क्षेत्रफल माइनस में नहीं होता है, तो इसका मान कितना हो जाएगा आठ होगा। अब इसमें ऑप्शन में देखेंगे कौन सा सही है, तो इसमें ऑप्शन में आपका ए सही है। ठीक है, चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है कि sine square theta into sec square theta का मान होगा। अब इसको यहीं पे लगा दें, देखिए यहाँ पे sine square theta into sec square theta को क्या लिखेंगे, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा गुणा सेक को क्या लिख सकते हैं, सेक को लिख सकते हैं one upon cos, cos square theta. अब यहाँ पे लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा बटा के cos square theta, cos square theta. अब यहाँ पे साइन, साइन थीटा बटा के कास थीटा क्या लिख सकते हैं, पता होगा टेन स्क्वायर थीटा लिख लेंगे। अब इसमें ऑप्शन में देखेंगे कि टेन स्क्वायर थीटा कहाँ पे लिखा है, तो टेन स्क्वायर थीटा यहाँ पे, तो इसका सही जवाब ये हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, देखिए अगला सवाल क्या है आपका कि आंकड़ों दो बारह जीरो नौ पाँच पंद्रह सात चार की माध्यिका ज्ञात कीजिए। देखिए इसको जब बहुविकल्पी में पूछेगा तो इसको बहुत ज़्यादा लगाना नहीं है आपको, बस इसको क्या कीजिएगा, आपको आरोही क्रम में लिख दीजिए, पर इस संख्या को आरोही क्रम में लिखिए। अब देखिए इसका आरोही क्रम में क्या होगा, सबसे पहले आपका जीरो होगा, मतलब सबसे छोटा जीरो, फिर इससे बड़ा दो है, दो से बड़ा इसमें देखेंगे चार है, चार से बड़ा क्या है पाँच है, पाँच से बड़ा सात है, सात से बड़ा नौ, नौ से बड़ा बड़ा क्या है बारह है, और बारह से बड़ा क्या है आपका पंद्रह है। लिख लीजिए आरोही क्रम में, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ गो संख्या। जब इसको आरोही क्रम में लिख देंगे और इसके माध्यिका ज्ञात करना होगा ना, तो देखिए गिनी आठ गो संख्या है तो चार को इधर छोड़ दीजिए, एक दो तीन चार, इधर से इतना को छोड़ दीजिए। फिर इधर से क्या करेंगे फ्रेंड्स, इधर से तीन संख्या जोड़िए, आठ को ना तो तीन को इधर से ये तीन को छोड़ दीजिए। फिर इधर से आप क्या कीजिए, तीन संख्या छोड़ दीजिए और जो बीच की दो संख्या बचेगा उसको जोड़ के दो का भाग दे दीजिएगा। देखिए सात पाँच बारह, और बारह में दो का भाग देंगे कितना होगा छः, तो इसकी माध्यिका क्या हो जाएगा आपका छः होगा। इस प्रकार से जब ऑप्शन में सवाल रहता है तो इस प्रकार से डायरेक्ट लगा देते हैं, लेकिन जब ये ऑप्शन में ना होके तब ऑप्शन में नहीं होगा तो लघुत्तरी या दीर्घोत्तरी में होगा तो आपको भाग दे के लगाना पड़ता है, अरे सॉरी दोस्तों फार्मूला पर लगाना रहता है तब नंबर मिलेगा। और बहुविकल्पीय में रहेगा तो आप इस प्रकार से लगा सकते हैं और ट्रिक बहुत बढ़िया है, कम समय में लग जाएगा। आपका अगला सवाल है कि संख्या बारह बीस इक्कीस उनतीस इक्कीस उनतीस बारह उनतीस चौबीस तथा उनतीस का बहुलक। अब यहाँ पे बहुलक पूछा है, बहुलक का मतलब होता है कि जो सीरीज दिया होता है संख्याओं का उसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आया है। तो यहाँ पे देखेंगे उनतीस आया है, फिर उनतीस आया है, फिर उनतीस आया है, फिर उनतीस, तो सबसे अधिक बार कौन सी संख्या उनतीस चार बार आया है। इसके अलावा कोई संख्या देखेंगे तो चार बार नहीं आएगा, तो इसका मतलब इसका बहुलक कौन सा होगा उनतीस होगा। जो संख्या में सब, जो सीरीज में सबसे अधिक बार आया रहता है संख्या, वही उस संख्या का क्या होता है, उस सीरीज का बहुलक होता है। तो इसका सही जवाब होगा उनतीस। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला सवाल है, गोले की त्रिज्या आर तथा बेलन के आधार की त्रिज्या तथा ऊंचाई क्रमशः आर तथा टू आर है, बेलन तथा गोले के आयतन का अनुपात। देखिए बेलन और गोले के आयतन का अनुपात जब पूछ रहा है तो देखिए हम गोले के आयतन को मान लेते हैं वी वन, गोले के आयतन को मानेंगे वी वन और बेलन के आयतन को मानेंगे हम। देखिए यहाँ पे, देखिए यहाँ पे क्या है, पहले बेलन है फिर इसके बाद क्या है आपका गोला है। तो पहले बेलन का आयतन मान लेते हैं, बेलन का आयतन we one को, यहाँ पे we one बेलन को मानते हैं और गोले को we to मान लेते हैं, यहाँ पे we to लिख लेते हैं। देखिए अब बेलन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, बेलन का आयतन का होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पे इसकी त्रिज्या को भी क्या मान लेंगे, आर वन मानेंगे, और यहाँ पे ऊंचाई को एच वन मानेंगे, ठीक है। यहाँ पे गोले, गोले का आयतन का फार्मूला एक बटा के तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। अब यहाँ पे चलिए, सॉरी दोस्तों, गोले का होता है one upon three pi R, चार बटा के तीन पाई आर की होता है, फार्मूला ये होता है, सॉरी, ठीक है, सॉरी दोस्तों, देखिए चार बटा तीन पाई आर की होता है। अब यहाँ पे रख के हल करना है, चलिए देखिए यहाँ तो पाई से पाई पहले कट जाएगा, ये चार बटा के तीन है तो पलट के चला जाएगा, तीन बटा के चार हो जाएगा। यहाँ पे गुणा में देखिए आर वन तो बेलन का, देखिए बेलन की त्रिज्या क्या है आपका आर है, और इसकी ऊंचाई कितना है, ऊंचाई टू are है, तो यहाँ पर टू are रख लेंगे बटा के। यहाँ पे गोले की त्रिज्या सिर्फ आर है तो आर पे तीन घात कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आप हल कर सकते हैं, देखिए यहाँ पे क्या है आपका आर स्क्वायर, तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आर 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 तीन बार होगा तो आर से आर कट जाएगा, दो एक दो, दो दूना के चार हो जाएगा, तो कितना आपका आएगा तीन बटा के दो। अब इसको अनुपात में दिया है तो अनुपात में लिख सकते हैं तीन संबंध है दो, तो इसका सही जवाब क्या होगा, तीन संबंध है दो होगा, तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी, ठीक है। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल क्या है फ्रेंड्स, देखिए कह रहा है यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है तो उस वृत्त की त्रिज्या होगी। देखिए यहाँ वृत्त का परिमाप कर रहा है और क्या करे क्षेत्रफल संख्यात्मक रूप से बराबर है। देखिए वृत्त का परिमाप, परिमाप और जो क्या है परिमाप और क्षेत्रफल दोनों के बराबर है। अब वृत्त का परिमाप का फार्मूला क्या होता है, वृत्त का परिमाप का फार्मूला टू पाई आर होता है, क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। अब यहाँ से देखेंगे फ्रेंड्स पाई से पाई कट जाएगा, एक आर से एक आर कटेगा तो यहाँ दो आर का मान कितना हो जाएगा दो, और यहीं पे ये पूछा है कि आर का मान कितना होगा, तो आर का मान क्या, देखिए वृत्त की संख्यात्मक मान यानी त्रिज्या पूछा है, यहाँ पे क्या पूछा है त्रिज्या पूछा है, तो यहाँ पे त्रिज्या, ठीक है, यहाँ पे त्रिज्या पूछा, ठीक है, यहाँ पे त्रिज्या क्या होगा, इसका आंसर ए होगा, इस त्रिज्या क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल क्या है कि त्रिज्या आर के एक वृत्त के कोण थीटा वाले त्रिज्य खंड, ठीक है, देखिए त्रिज्य खंड के संगत चाप की लंबाई पूछा है, ठीक है, फार्मूला को ध्यान दीजिएगा, संगत चाप की लंबाई, देखिए संगत चाप की लंबाई का फार्मूला क्या होता है सीधे बता देते हैं। देखिए चाप की लंबाई, चाप की लंबाई को एल से दिखाते हैं, थीटा बटा के तीन सौ साठ, और जब चाप की लंबाई पूछता है तो वहाँ पे परिधि लेते हैं टू पाई आर, और यही क्या हो जाएगा फार्मूला होगा। चलिए देखिए यहाँ पे थीटा बटा के तीन सौ साठ गुणे टू पाई आर, तो इसका सही जवाब होगा सी। चलिए आपका अगला सवाल देखते हैं फ्रेंड्स।
वृत्त पर स्थित बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा तथा संगत त्रिज्या के बीच का कोण होगा, ठीक है, बीच कोण कौन सा बनेगा, यहाँ पे कोण, कोण कौन सा बनेगा। देखिए ये वृत्त है, ये त्रिज्या है, इससे स्पर्श करती हुई जा रही है रेखा, इस पे जो कोण बना कितने अंश का बन रहा है, नब्बे अंश का, तो ये हो जाएगा आपका समकोण होगा। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। आपका अगला सवाल है, यदि मीनार की ऊंचाई एवं छाया की लंबाई समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण। देखिए इसको आप ट्रिक से याद रख सकते हैं। यदि मीनार की जब ऊंचाई और जो छाया की लंबाई यदि आपस में जब बराबर देगा सवाल में, तो उसमें हमेशा आपका कितने अंश का कोण बनेगा, पैंतालीस अंश का, ठीक है। उसमें हमेशा आपका इस सवाल को लगाने की जरूरत नहीं है, उसमें हमेशा आपका कितने अंश का बनेगा, पैंतालीस अंश का कोण बनता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपके मैथ का, ठीक है, बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कंप्लीट करें, ठीक है, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये सभी सवाल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आपको स्क्रीनशॉट आपके बोर्ड के एग्जाम के बाद स्क्रीनशॉट करके आपको दिखाएंगे कि इसमें से कितने सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करने के लिए यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।